आयूर्वेदिक अस्पताल पप्रोला में जलाया युनका बैजनात ने स्वास्थि मंत्री का पुतला बैजनात ब्लॉक युवा कॉंग्रेस के अध्यक्ष एवं कंद्राल पचायत से उप्रधान रिविंदर राउने ब्लॉक युवा कॉंग्रेस के कार्य करताओं के साथ आयूर्वेदिक अस्पताल पप्रोला में चल रही स्वास्थि सुविधाओं की कम्यों के चलते रोश प्रकट करते हुए प्रदेश सरकार में कार्यरत स्वास्थि मंत्री राजीव सैजल का पुतला जलाकर विरोत प्रदर्शन किया राओ ने कहा कि उन्होंने बैजनात विधान सभाक्षेत्र की आमजनता की उचित समस्याओं को मध्य नजर रखते हुए एक माह पहली यूवा कॉंग्रेस के साथियों की साथ आयूर्वेदिक महा विध्याले की प्रदानाचार्य के माध्यम से अस्पताल परिसर में चल र नहीं यह जिसके चलते आम लोगों को अगर सिटी स्कैन या इल्ट्रासाउंड के टेस्ट करवाने हो तो उन्हें मजबूरन कभी पाल्मपूर या अन्य प्राइवेट जगहों पर जाकर चार हजार या पांच हजार रुपे देकर अपने टेस्ट करवाने पर रहे हैं राओ ने कहा कि एक माह बीट जाने के बाद भी स्वास्थ्य विभाग वा आयुर्वेदेक विभाग की तरफ से इस मसले को हल करने की कोई उचित पहल नहीं की गई है राओ ने महाविध्यालय प्रसाशन वप्रदेश सरकार को एक सप्ता का समय देते हुए आमजिन्मानस की इस मांग को हल करने की बात कही है इसी के साथ जो मेडिकल स्टो अस्पताल के अंदर टैंडर प्रक्रिया के माध्यम से जिन्हें दिया गया है वो दो माह बीट जाने पर भी पूर्ण रूप से बन पड़ा है जिसके चलते अस्पताल में आये रुए मरीजों को दवाए लेने के लिए काफी मुश्किलों का सामना करना पर रहा है अगर एक सपता के भीतर इन मांगो वयन सुविधाओं को महाविद्यालय में सुचारू रूप से चालू नहीं किया गया तो युवा कॉंग्रेस बैजनात सरकार्व प्रसाशन के खिलाफ उग्रा अंदोलन करेगी इस अफसर पर पारशद राजेश क लेडी सुरेंद्र महरा अर्चित धीमान तेजस ववस्थी अंशुल अवस्थी साहिल सेथी साहिल कपूर बासु कुमार अनिल अमित अजय संजीब प्रिंस मोहितादी युवा साथी मौजूद रहे लेकिन यहाँ पर उटा है कभ्यों यहां पर लोगों को हैट्रासॉंट की विजए नहीं नीनी यची है उपिचार लेए के लिए उपने मेली जाते है उनको थेहां पर गाईनें किया जाता है और बूसरी दरफ आप देख रहे हैं लेक मात्रिहां की अग सियाट़ जो है व वेजनाथ से शेव सूर की रिपोर्ट